दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप देख रहे हैं हमारा चैनल Unlock Tech। मेरा नाम है Vivek भारद्वाज। आज मैं फिर एक इंटरेस्टिंग वीडियो आप सभी के लिए लेकर आया हूं और ख़ास तौर पर ये कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट्स जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आईएएस, PSC, यूपीएससी, जितने भी हमारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उसके लिए ये वीडियो जो है मैं लाया हूँ। इससे पहले, वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आपने हमारे चैनल के पेज को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप देख सकते हैं रिसेंट में हमने कुछ वीडियोस डाले हैं लास्ट वीक से, जिनका जो है काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आप लोगों का मिला है, आप लोगों का प्यार भरपूर मिला है इस वीडियोस को। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मैं एक application के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। ये देखिए अर्थ थ्री डी। हम चलेंगे यहाँ से जो है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाकर हम टाइप करेंगे earth three D world atlas. ये देख सकते हैं जो टॉप पर आया हुआ है, इंस्टॉल्ड है मेरे में। एजुकेशन पर्पज़ से ये application है। हम इस पर क्लिक करके इसकी इंफॉर्मेशन देखेंगे। यहाँ पर ये आप व्हाट्स न्यू पर क्लिक करें। व्हाट्स न्यू पर क्लिक करके आप देख सकते हैं जो डिटेल इस application की है, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई और मैं तकरीबन इसे दो सालों से चला रहा हूँ इस application को, आप देख सकते हैं। और मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा, क्योंकि ये वीडियो थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव है, थोड़ा नॉलेज इसमें आपको डेमो के साथ मैं दूंगा, तो हो सकता है हमारा वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाए। और मैं आशा करता हूँ कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और आप लोगों को ये बहुत पसंद आएगा। यहाँ लिखा हुआ है अबाउट दिस ऐप में, this interactive three D globe features wonders of the world, political physical map यहाँ पर ये दिखाएंगे। आप फीचर्स देख सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। Relief model of the earth, world political physical maps, day night cycle with city light. आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो application हम आपको दिखाएंगे इसमें जो एट ए करेंट टाइम जो जिस जगह जो टाइम जोन होगा जिस भी कंट्री का, उसके अकॉर्डिंग डे नाइट साइकिल दिखाई जाएगी। टाइम जोन्स आप देख सकते हैं 2600 ज्योग्राफिक ऑब्जेक्ट्स इसमें दिखाए जाते हैं। 500 वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड, जो सात वंडर्स कहे जाते हैं जो हम लोगों को याद हैं, ऐसे 500 वंडर्स इस application के अंदर हैं। 2100 फोटोज़ हैं इसके अंदर। Plant world add-ons, animal world add-ons, human world add-ons, इसी तरीके से काफ़ी इंटरेस्टिंग ये होने वाला है। मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको, अक्सर कई चीज़ें छुपा दी जाती हैं लेकिन मैं आपको यहाँ बताऊँगा, ये ऐप जो है हमारे लिए फ्री नहीं है। इस ऐप का जो कॉस्ट यहाँ लिखा आ रहा है इन ऐप परचेसेस सेवेंटी टू एट्टी फाइव पर आइटम। यहाँ पर कुछ पांच एप्लीकेशंस हैं जो कि पर application यहाँ सेवेंटी टू एट्टी फाइव रुपये की हमें पड़ती है। और क्योंकि मैं इसको सिर्फ इसलिए बताना चाह रहा हूँ, हम जब कंपटीशन exam ki taiyari करते हैं और हम जब बुक्स को परचेज़ करते हैं या atlas बुक जो आती है उसको परचेज़ करते हैं, और उसमें भी हम कहीं ना कहीं पैसा देते हैं और पैसा देकर लाते हैं और फिर हम उसको पढ़ते हैं।
और बुक्स के साथ जो एक आ, मैं समस्या बताना चाहूँगा कि बुक्स जो हैं एक बार में स्टैटिक हो जाती हैं और एक बार जो बुक में प्रिंट हो गया है उसको जब चेंज करने की बारी आती है तो उसका एक न्यू वर्जन निकाला जाता है, जो कि आपको फ्री में नहीं मिलता है, जो कि आपको फिर से परचेज़ करना होता है मार्केट से। लेकिन इस application में जो डायनामिक्स हैं उसमें ये डायरेक्ट इंटरनेट के थ्रू अपडेट अपने आप को देता है और अपडेट देने के बाद जो कोई भी चेंजेस वर्ल्ड में या जनरल नॉलेज में या जिस करंट अफेयर्स में आते हैं वो सभी यहाँ पर तुरंत हमें जो है अपडेट के थ्रू मिल जाते हैं। आप यहाँ पर आ, देख सकते हैं। तो आइए मैं आपको लेकर चलता हूँ, क्योंकि मेरे में इंस्टॉल्ड है तो हम हम ओपन बटन पर क्लिक करेंगे। ये है इसका landing page, Earth three D world atlas, आप देख सकते हैं। ये देखिए, मैं इसको जो है थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। ये हमारी जो है अर्थ है, आप देख सकते हैं। और बहुत ही यहाँ पर ये आ, देखने में बड़ी अच्छी लग रही है। और आप देख सकते हैं ये लाइटिंग आपको दिख रही होगी, ये हमारा इंडिया है और ये लाइटिंग दिख रही है। ये मैं यहीं से शुरू करना चाहूँगा क्योंकि अभी जो है रात के सवा ग्यारह बजे हैं, तो इंडिया में और इंडिया के आसपास की कंट्रीज़ में नाइट हो गई है, रात हो गई है। तो ये आपको देखिए कितना सुंदर व्यू यहाँ दिख रहा है। थ्री डी एनिमेशन जो है, ये लाइट्स जो हैं जली हुई हैं। इसी के साथ साथ जब हम इसको ड्रैग करके आगे जाएंगे, हम यूरोपियन कंट्रीज़ में, हम अफ्रीकन कंट्रीज़ में जाएंगे, जहाँ की सुबह हुई होगी, अभी दिन निकला होगा। आप देख सकते हैं यहाँ धीरे धीरे जो है उजाला आपको दिख रहा है। और ये अफ्रीकन कंट्रीज़ में देखिए यहाँ उजाला आपको दिख रहा है। मैं आपको टाइम जोन भी बताऊंगा, एक बार मैं आपको पहले ये पूरा रोल कंट्रोल करके दिखा देता हूँ। ये हमारा जो है साउथ अमेरिका आप देख सकते हैं, जहाँ की अभी दिन का वक्त है। ये हमारा नॉर्थ अमेरिका है, यहाँ पर भी दिन का वक्त है। और मैं यहाँ से दोबारा आपको इंडिया लेकर आ रहा हूँ। इंडिया आने के बाद जो मैं आपको मेन चीज़ दिखाऊंगा, आप देख सकते हैं कि जो बॉर्डर रेड लाइन से बॉर्डर दिख रहा है, क्योंकि ये इंडिया का जो है बॉर्डर यहाँ पर दर्शाया गया है। आपको मैं यहाँ डॉट के थ्रू दिखाना चाहूँगा। ये आप देखें यहाँ पर ये जो आपको घड़ी दिख रही है, जहाँ मैंने पेन डाउन किया है, यहाँ ग्यारह बज के सोलह मिनट अभी आप देख पा रहे हैं। यहाँ पीएम भी लिखा हुआ है। और क्योंकि ये यहाँ से इंडिया को टारगेट कर रहा है, जैसे जैसे आप इसको ड्रैग करेंगे वैसे वैसे ये लोकेशन लेता जाएगा और लोकेशन लेने के साथ साथ ये देखिए टाइम जोन चेंज होता जाएगा। आप देख सकते हैं, आप जैसे ही यहाँ पर अगर दुबई में आएंगे तो आप ये देख सकते हैं रात के पौने नौ बजे हुए हैं। आप ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, यहाँ सदर्न हेमिस्फीयर में अगर आप ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, आप ऑस्ट्रेलिया में देख सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में जो है यहाँ पर ये टाइमिंग आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर टाइमिंग आपको शो हो रही होगी। इसके बाद मैं इसके और फीचर्स जो दिखाना चाहूँगा, और क्योंकि ये नाइट में है, यहाँ से हम इसको और जूम इन करके देख सकते हैं। आप इसको जैसे ही यहाँ ड्रैग करेंगे, देखिए आपको ये सामने जो दिख रहा है ये सन है। एक्चुअल में यहाँ जब solar system की बात होती है तो इस application को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है। ये सन है और यहीं से आप जब इसको रोल करेंगे तो सन जिस साइड से आ रहा है वहाँ पर यहाँ सुबह है। ये सामने आप देख सकते हैं ये मून है। ये मून पर जो है सन की आधी रोशनी पड़ रही है, उसी के कारण ये हाफ मून आपको दिख रहा है। अब मैं आपको इसका मेन अल्टीमेट पर्पस लेकर आता हूँ कि कैसे ये हमें काम आने वाला है। ये इसका नाइट विजन है। मैं आपको नीचे जो मेन्यूज़ दे रखे हैं वो आपको एक बार समझाना चाहूँगा। सबसे पहले हम आएंगे, जो आप ये देख रहे हैं ये एक्चुअल में डे लाइट को ख़त्म करता है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ क्लिक करने के बाद आप देख पाएंगे यहाँ से डे लाइट का इफेक्ट ख़त्म हो गया है और ये हमारी बाउंड्रीज आपको दिख रही हैं। यहाँ से आप जूम करेंगे, जूम करने के साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर जो सिटीज़ ली गई हैं वहाँ पर एक टारगेट पॉपुलेशन के ऊपर ये सिटीज़ दर्शाई गई हैं। और आप यहाँ पे करंट टेम्परेचर भी देख सकते हैं, जो टेम्परेचर जिस भी शहर का है, ये लाइव टेम्परेचर्स हैं, आप ये देख सकते हैं यहाँ। और इसके साथ साथ आपको अगर वंडर ऑफ वर्ल्ड्स देखने हैं और ये ताजमहल जो है, इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि जैसे ही आप इस ताजमहल पर क्लिक करेंगे तो आपको इस ताजमहल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी। देखिए यहाँ क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपको ये पूरा इन्फॉर्मेशन लिखा आएगा। The Taj Mahal is a white marble museum mausoleum located on the southern bank of Yamuna River in the Indian city of Agra. It was commissioned in 1632 by the Mughal emperors. तो इस तरीके से आप इसकी जानकारी देख सकते हैं। आप और जानकारी भी अगर देखना चाहें, जैसे आप लोगों ने बुर्ज खलीफा देखा हो, हम दुबई आते हैं, यहाँ दुबई में देखें आपको ये बुर्ज खलीफा दिख रहा है। आप जैसे ही बुर्ज खलीफा पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बुर्ज खलीफा की पूरी इन्फॉर्मेशन, कितना वो बड़ा है, कितना टॉलेस्ट है, कब बना, किस तरीके से, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो ये सबसे अच्छी बात इसकी जो है, ये एक तो थ्री डी है, थ्री डी के साथ साथ हमें जो है इफेक्टिवली यहाँ पर सारी चीज़ें समझ आती हैं कैसे कब क्या है। और आप देख सकते हैं क्योंकि डायनामिक है, ये जो है आपको विंड ब्लोज दिख रहे हैं, ये जो है किस दिशाओं में हवाएं चलती हैं। और मैं नेक्स्ट मेन्यू पर आऊँगा, इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हम ये नॉर्थ पोल साउथ पोल के अकॉर्डिंग यहाँ देख सकते हैं। आगे ये आपको map दिख रहे हैं कि आप physical map, political map, language map, vegetation map, कौन सा map आप यहाँ देखना चाहते हैं। इसके बाद आप चीज़ों को सर्च भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई चीज़ नहीं मिल रही है तो आप यहाँ सर्च बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप देखिए ये कई सारी चीज़ें तो इन्होंने बता ही रखी हैं। इसके साथ साथ जैसे आपको यहाँ पर जो भी लिखना है वो आप यहाँ पर सर्च करेंगे और आपको वहाँ पर ईजिली मिल जाएगा।
इवन हम यहाँ आपको बता दें कुछ एयरप्लेन्स की एरोप्लेन्स की भी जानकारी है यहाँ पर, जो कि अभी आपको यहाँ पर फ्लाई होते हुए दिखेंगी। जैसे लिखा हुआ है एयरबस ए थ्री एट। जैसे मैं इस एयरबस ए थ्री वन एट पर क्लिक करने वाला हूँ तो ये मुझे लेकर जाएगा और ये प्लेन जहाँ पर भी अभी जा रही होगी वहाँ से आपको इसकी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ये आप देख सकते हैं, ये जो है ये इसके डायनामिक्स देख सकते हैं। इसी तरीके से मैं दूसरे एयरबेसेस पर आपको क्लिक करके दिखाऊंगा। ये देखिए, ये जो है ये ये जा रही है। इस पर भी आप क्लिक करेंगे, आप क्लिक करेंगे तो आपको पूरी इसकी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। The Airbus A three four one is a long range four engine wide body commercial passenger jet airlines. तो आप देख सकते हैं कि Geography के अकॉर्डिंग हिसाब से जो है ये बहुत अच्छा application है स्टूडेंट्स के लिए, इन्फॉर्मेशन के लिए। आप पूरी इन्फॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं, जो भी आप देखना चाहें, जिस सिटी में आप क्लिक करेंगे, जिस कंट्री में आप क्लिक करेंगे, वो ईज़िली आपको जो है यहाँ से मिल जाएगी। और इसकी जो सबसे अच्छी खासियत है, मैं आपको कुछ पॉइंट्स पढ़ाना चाहूँगा, क्योंकि एक तो ये 3D map है, ये 3D map है, यहाँ से हमें काफ़ी अच्छा यहाँ समझ में आता है। एक यहाँ से आप देख सकते हैं, ये जो आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसके कुछ और व्यूज़ देखने मिलेंगे। आप इसका नेचुरल व्यू देख सकते हैं, वर्ल्ड वंडर जो कि मैं दिखा ही रहा हूँ, आप ह्यूमन वर्ल्ड देख सकते हैं, आप एनिमल वर्ल्ड देख सकते हैं, प्लांट वर्ल्ड देख सकते हैं और आप स्काई मैप देख सकते हैं। क्योंकि मैंने ह्यूमन वर्ल्ड को परचेज़ किया हुआ है, स्काई मैप को परचेज़ किया हुआ है, तो मैं यहाँ पर आपको ह्यूमन वर्ल्ड पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। अभी ये रीलोड होगा, रीलोड होने के बाद ये पूरा application ह्यूमन वर्ल्ड में चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ह्यूमन वर्ल्ड जो है यहाँ पर दिखाया गया है कि कौन सी जनजातियाँ, प्रजातियाँ किस देश में पाई जाती हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आ, इंडिया में यहाँ जयपुर पर दिखाया जा रहा है, हमारे यहाँ जो योगा होता है वो दिखाया जा रहा है। आप चाइना में आएंगे तो ये देखिए चाइनीज़ लोग आपको दिख रहे हैं। आप इसके बाद अरब में आएंगे तो आपको यहाँ पे अरब के लोग यहाँ पर दिखेंगे। तो यहाँ पे ये जनजातियाँ दिखाई गई हैं कि कौन सी जनजाति कहाँ पर है। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा स्काई मैप। आप देख सकते हैं ये स्काई मैप जो है हमें पूरे सौर सौरमंडल की तरह आपको दिखाता है। यहाँ पर ये देखिए, ये जितने भी स्टार्स हैं हमारे और ये जिन्हें भी हम स्टार्स ऑफ स्टार्स बोलते हैं, यहाँ पर सारे प्लानेट आपको मिलेंगे। मून, सन, सैटर्न, प्लेट्यू, आपको यहाँ पर सारी चीज़ें मिलेंगी। देखिए आप देख सकते हैं ये मून दिख रहा है आपको। मैं आपको एक बार पैन डाउन करता हूँ, ये आप मून देख सकते हैं, ये आपको मार्स दिख रहा है। ऐसे ही ये एक जो सर्किल बनी हुई है, यहाँ से हम पूरे तरीके से सारी इन्फॉर्मेशन एक एक करके ले सकते हैं। और इसकी सबसे अच्छी खासियत देखिए, ये सन आपको दिख रहा है, सन के बगल में आपको जुपिटर भी दिख रहा होगा। सबसे अच्छी खासियत ये है कि आप जहाँ पर भी क्लिक करेंगे उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। देखिए जुपिटर पे मैंने क्लिक किया और ये आप जुपिटर की इन्फॉर्मेशन यहाँ से ले सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपको ये आर्टिकल को और ज़्यादा पढ़ना है तो आप विकीपीडिया पर भी जा सकते हैं। इसी के साथ साथ आप किसी और स्टार पर अगर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड मिल जाएगी। नेक्स्ट, इसका फ़ायदा जो है यहाँ टाइम जोन सबसे इम्पोर्टेंट मुझे समझ आता है कि आपको टाइम जोन की भी आदत पड़ जाएगी इस application को चलाते चलाते। सबसे अच्छी बात यह है कि स्पेशल प्लेसेस की हिस्ट्री आपको यहाँ से देखने मिलेगी। आपको यहाँ से जनरल नॉलेज, GK की कई सारी नॉलेज आपको मिलेगी। अकेले ये Geography को कवर नहीं कर रहा है, मैं जो आपको पॉइंट आउट्स कर रहा हूँ। इसके बाद आप वेदर कैप्चर देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे आपको लाइव वेदर दिख रहा है यहाँ पर, विद टेम्परेचर आप देख सकते हैं, आगरा 14 डिग्री, कानपुर 12 डिग्री, भोपाल 15 डिग्री, इंदौर 18 डिग्री। इसके बाद जो है आप स्काई map मैंने आपको बताया जो स्टार्स की इंफॉर्मेशन आपको देगा। ह्यूमन वर्ल्ड मैं आपको बता ही चुका हूँ। यहाँ पर लैंग्वेज व्यू भी यहाँ पर है और इसके साथ साथ आप जो ये 3d effect देख रहे हैं, जैसे मैंने आपको एरोप्लेन दिखाया या जैसे मैं आपको यहाँ अरब में आकर दिखाता हूँ जो ऑयल माइंस होती हैं, ये देखिए ऑयल माइंस भी यहाँ पर देखिए 3d effect में है, ये देखिए ये आप देख सकते हैं। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसकी इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको। Shaybah oil field is a super giant oil field in Saudi Arabia and is located in the northern edge of the Rub al Khali empty quarter desert. It is located about 10 kilometre south of the border to Abu Dhabi. ये आप सारी इंफॉर्मेशन यहाँ से देख सकते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा कि कितना अच्छा ये application है, कितना अच्छा application ये स्टूडेंट्स के लिहाज से जो भी यूपीएससी PSC की तैयारी कर रहे हैं और भी हमारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा हमारे कई सारे यूट्यूबर्स जो हैं जो ऑनलाइन टीचिंग करते हैं वो भी हमें जो है इसी गूगल map का अक्सर इस्तेमाल करते हुए देखे जाते हैं, पाए जाते हैं और इसी गूगल map के थ्रू वो आपको कंट्रीज़, कैपिटल्स सारी चीज़ें दिखाते हैं। क्योंकि ये परचेसेबल है, सेवेंटी एट्टी रुपये का जो application है ये आएगा, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि जब हम किसी बड़ी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये लेना हमारे लिए काफ़ी बेहतर हो सकता है और हमें कई सारे सब्जेक्ट को यहाँ से कवर कर सकता है। आशा करता हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा और अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप जो है वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसी तरीके के और इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों के लिए लेते आऊँगा। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.